नमस्कार BABA RASHTRIYA NEWS में आपका स्वागत है। अब चलते हैं खबरों की ओर। 31 जुलाई 1980 को आज से ठीक तिरालीस साल पहले किंग ऑफ मेलोडी मोहम्मद रफ़ी दुनिया से रुखसत हुए थे। चाहने वालों की तादाद ऐसी थी कि रफ़ी के अंतिम संस्कार में दस हजार से ज्यादा लोग पहुंचे थे। भारत सरकार ने इनके निधन पर दो दिन का सार्वजनिक शोक अनाउंस किया था। उनकी डेथ एनिवर्सरी पर आज जानिए उनके सिंगर बनने और उनके जिंदगी से जुड़े हुए कुछ बेहतरीन किस्से। मोहम्मद रफ़ी का जन्म 24 दिसंबर 1924 को कोटाला सुल्तान सिंह अमृतसर में हुआ था। छह भाई बहनों के परिवार में रफ़ी दूसरे सबसे बड़े भाई थे। इनके घर में सब प्यार से फीको बुलाते थे। रफ़ी एक रूढ़िवादी परिवार का हिस्सा थे, जहां नाच गाने पर पाबंदी थी, लेकिन रफ़ी अलग थे। एनएफ गांव की गलियों में गाना गाते हुए एक फकीर को देखकर रफ़ी ऐसे प्रभावित हुए कि रोजाना उसे सुनने का इंतजार करते थे। उसी फकीर की नकल उतारते हुए रफ़ी साहब खुद भी रियाज करते थे। नौ साल की उम्र में रफ़ी का परिवार लाहौर शिफ्ट हो गया था। रफ़ी को कभी पढ़ाई में दिलचस्पी नहीं थी, तो उनके पिता ने उन्हें बड़े भाई के साथ खानदानी नाई की दुकान में लगा दिया। नौ साल में रफ़ी नूर मोहल्ला के माटी गेट की दुकान पर नाई बन चुके थे। 1933 की बात है कि जब पंडित जीवन लाल बाल कटवाने पहुंचे। रफ़ी यहाँ काम करते हुए अमृत स्टाइल में वारिस शाह का हीर गुनगुना रहे थे। इस आवाज में एक जादू था जिसने जीवनलाल को प्रभावित किया। जीवनलाल ने रफ़ी को ऑडियंस के लिए बुलाया, जिसे उन्होंने आसानी से पार कर लिया। जीवनलाल ने ही उन्हें पंजाबी गीत की ट्रेनिंग दी और रफ़ी गायिका में माहिर होते चले गए। उन्नीस सौ सैंतीस में रफ़ी ने महज तेरह साल की उम्र में ऑल इंडिया एग्जीबिशन में लाहौर में पहली पब्लिक परफॉर्मेंस दी। ये मौका उन्हें संजोग से मिला था। दरअसल स्टेज पर बिजली न होने पर उस जमाने के पॉपुलर सिंगर कुंदन लाल सहगल ने स्टेज पर गाने से इनकार कर दिया। ऐसे में आयोजकों ने रफ़ी साहब को परफॉर्मेंस करने के लिए कहा। गाना सुनने बैठे दर्शकों के के सहगल भी थे। उन्होंने कहा कि ये लड़का एक दिन बड़ा होकर गायक बनेगा। डायरेक्टर श्याम सुंदर की मदद से रफ़ी फिल्मों में आए। पहला गाना रहा गलबोची फिल्म का परदेसी सुनिए ओ हीरिए। लगातार गाना गाते हुए रफ़ी खूब नाम कमा रहे थे। एक्ट और प्रोड्यूसर नजीर ने मोहम्मद रफ़ी को एक सौ रुपया और एक टिकट भेजकर बॉम्बे बुलाया। यहाँ उन्होंने फिल्म पहले आप 1944 का गाना हिंदुस्तान के हम हैं रिकॉर्ड किया। पहले हिंदी गाने के रिकॉर्ड में खून से लथपथ थे पैर।
नौशाद ने इस रिकॉर्ड का किस्सा सुनाते हुए बताया कि देशभक्त गाने में साउंड इफ़ेक्ट देने के लिए सभी सिंगर और कोरस गाने वाले को मिलिट्री वाले जूते पहनाए गए थे। जूते की आवाज़ से साउंड इफ़ेक्ट कर रिकॉर्डिंग किया गया था। जब रिकॉर्डिंग पूरी हुई तो मोहम्मद रफ़ी के पैर से खून बह रहे थे, लेकिन उनके चेहरे में चमक थी। ये चमक थी अपना पहला हिंदी गाना गाने की। अनमोल गुड़िया 1946, शहीद 1948, दीदार उन्नीस सौ इक्यावन, कोहिनूर 1960 जैसी फ़िल्मों में बेहतरीन गाना गाते हुए रफ़ी साहब स्टार बन गए। बैजू बावरा में प्लेबैक सिंगिंग करने के बाद रफ़ी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।